आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
इस क्वेश्चन में हमें गिवन है रेखीय संवेग का आघूर्ण किस भौतिक राशि को व्यक्त करता है। हमें क्या बताना है, रेखीय संवेग का आघूर्ण किस भौतिक राशि को व्यक्त करता है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा, अगर डायरेक्ट आंसर लिखें क्योंकि एक नंबर का ये सवाल है, तो उसका मान क्या होता है, कोणीय संवेग। जो रेखीय संवेग का आघूर्ण होता है वो हमारा क्या होता है, कोणीय संवेग। ठीक, अब इसको थोड़ा समझते हैं आखिर आघूर्ण होता क्या है। जब कोई भी वस्तु किसी बिंदु के परितः घूर्णन गति स्टार्ट कर देती है तो वहाँ पे हमें आघूर्ण मिलता है। हम मान लेते हैं हमारे पास एक एक छड़ थी, इस छड़ की वजह से इस छोटा सा एग्जाम्पल लेके इसको हम समझेंगे। हम मान लेते हैं छड़ का एक हिस्सा हमारा बंधा हुआ था जो कि गति नहीं कर सकता था, छड़ हमारा इस तरह से बंध के रखी गई थी, ठीक ओ बिंदु पे। इसके दूसरे सिरे पे हमने क्या किया, एक वेग लगा दिया, अप्लाई कर दिया, वेग दिया, मतलब कि इस वी वेग से इसको हमने घुमा दिया। तो इस वेग की वजह से क्या होगा, और जो खास बात है वेग हमारा इस छड़ की लंबाई के लंबवत हमने दिया है, ठीक, तो वेग हमारा छड़ की लंबाई के लंबवत है। तो इस वेग की वजह से छड़ हमारा इस बिंदु ओ के परितः घूर्णन गति प्रारंभ कर देगी, मतलब इस वेग की वजह से छड़ हमारा घूमना प्रारंभ कर देगी। अगर घूमना प्रारंभ कर दी तो ये वेग हमें क्या देगा, एक आघूर्ण देगा। अच्छा, जो हमारे पास वेग और रैखिक संवेग में संबंध होता है, P बराबर क्या होता है, द्रव्यमान इंटू वेग। अच्छा, जो हमारे पास P की दिशा होती है वो वेग की दिशा होती है। अगर हम कहें ये हमारे पास जो पिंड था या छड़ था इसका द्रव्यमान अगर m हो तो इसका रैखिक संवेग हमारे पास क्या हो जाएगा, P, और उसका मान क्या हो जाएगा, m इंटू वे वी। खास बात क्या है कि जो ये v है और ये रैखिक संवेग है दोनों एक ही दिशा में होंगे। तो क्या हम यहाँ से बोल सकते हैं कि ये जो रैखिक संवेग है एक आघूर्ण दे रहा होगा, क्योंकि इस रैखिक संवेग की वजह से पिंड हमारा घूमना प्रारंभ कर दिया। घूमते घूमते कभी एक क्षण ऐसा आएगा कि पिंड हमारा ओ बिंदु पे तो बंधा होगा, लेकिन उसका दूसरा सिरा यहाँ पे पहुंच गया, और अभी भी जो हमारे पास संवेग होगा इस पिंड की लंबाई के लंबवत होगा, संवेग हमारा इस दिशा में लग रहा होगा, वेग भी हमारा इस दिशा में होगा। तो इस संवेग की वजह से पिंड ने हमने क्या देखा, पिंड ने घूर्णन गति कर लिया। तो इसको कहते हैं, अगर इसका हम आघूर्ण निकाले इस संवेग का तो हमारा होता है कोणीय संवेग, ठीक। और उसको एल से प्रदर्शित करते हैं। एल का मान क्या होता है हमारे पास, आर क्रॉस पी, ठीक। ये हमारा होता है कोणीय संवेग और ये हमारा क्या है, रैखिक संवेग का आघूर्ण। तो रैखिक संवेग का आघूर्ण क्या होगा, आर क्रॉस पी किसके बराबर होता है, कोणीय संवेग। कोणीय संवेग हमारा एक भौतिक राशि है जिसका मान होता है रैखिक संवेग का आघूर्ण। आघूर्ण आपको समझना होगा क्यों हमने बोला, क्योंकि वस्तु हमारा घूर्णन गति कर रही है इस बिंदु ओ के सापेक्ष, और घूर्णन गति क्यों हो रही है, क्योंकि यहाँ पे एक रैखिक संवेग पी हमने लगाया है, ठीक। तो यहाँ से अगर देखें पी की वैल्यू हम क्या पुट कर सकते हैं, एम इंटू वी, एल बराबर आ जाएगा आर क्रॉस पी की जगह पे लिख सकते हैं एम इंटू वी, वी क्या है, कण का वेग है, ठीक।
तो इसकी वैल्यू आ जाएगी एल बराबर हमारे पास एम आर क्रॉस बी। ये हमारा होता है रैक सॉरी कोणीय संवेग का सदिश फॉर्म। ठीक, कहीं भी अगर आपको लिखा मिले कि कोणीय संवेग का आप सदिश रूप लिखिए तो ये हमारा क्या होता है, सदिश रूप होता है कोणीय संवेग का। तो आंसर हमारा क्या हो गया, हमसे सिर्फ पूछा गया था कि रैखिक संवेग का जो आघूर्ण होता है कौन सी भौतिक राशि व्यक्त करता है, तो हमारा कोणीय संवेग व्यक्त करता है। ठीक, और उसका मान क्या होता है, एल बराबर एम आर क्रॉस बी। यहाँ पे आर क्रॉस बी को अगर क्रॉस का प्रोडक्ट हटा देंगे, गुणे का चिन्ह हटा देंगे, तो एल बराबर आ जाएगा हमारे पास M R V sine theta. Theta क्या होता है हमारे पास, वेग और आर के बीच का कोण होता है। आर क्या होता है, जिस बिंदु के परितः घूर्णन गति हो रही होगी उस बिंदु से वेग के बीच की दूरी, और हमेशा याद रखिए लंबवत दूरी लिखते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि जो ये वेग है और ये जो आर है दोनों एक दूसरे के लंबवत होंगे तभी घूर्णन गति होगी। ठीक, अगर यहाँ पे आप खुद सोचिए, अगर हमने वेग इस दिशा में लगा दिया होता, इस छड़ की लंबाई के अनुदिश, मतलब इस दिशा में वेग लगा देते, तो क्या ये घूर्णन गति होती? यहाँ पे घूर्णन गति नहीं होती, क्योंकि इधर ये बंधा हुआ है, कोई भी गति नहीं होती। इस तरह से हमारे पास रॉड स्थिर रहती, आप कितना भी वेग लगाते यहाँ पे कोई भी गति नहीं होती। तो घूर्णन गति होने के लिए आपको जो ये वेग देना है या फिर जो संवेग देना है वो इस छड़ की लंबाई के लंबवत देना होगा, तभी जाके घूर्णन गति संभव होगी। ठीक, तो इतनी चीज़ें हमें इस क्वेश्चन में जानना चाहिए। तो आंसर क्या हो जाएगा, रैखिक संवेग का जो आघूर्ण होता है आर क्रॉस पी, वो हमारा क्या होता है, कोणीय संवेग। ठीक, कोणीय संवेग को यल से हम प्रदर्शित करते हैं, यही हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।